तो गाइज वेलकम बैक टू माई चैनल दिस इस हड्समिसरा और यू आर वाचिंग किर्केट तो गाज आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आईपिल हिस्टरी की बढ़िया टीमों में से एक केके आर टीम की आईपिल आक्षन की डेट फिक्स हो चुकी है तो आक्षन होन की विनर जो उन्होंने 2012-2014 में आईपिल टाइटल को जीता था केके आर का लास्ट सीजन उतना बढ़िया नहीं गया है मिडल आफ्ट टूनाइमेंट उन्होंने छे मैस गवाई जिसके काड़ इनकी टीम कौलिफाई नहीं कर पाई और अगर हम देखें तो लास्ट इयर के क्यार की टीम पूरी तरह से अंद्रे रेसल पर डिपेंडर होती नजर आई है अंद्रे रेसल के क्यार के लिए हाई रन स्कोरर और लीडिंग बिकेट टेकर रहे थे हाला के क्यार और संराजस हैदरावाद दोनों के 14-14 पॉइंट से इन के क्यार नेटरन रेट में पीछे गए और पिले आपकी रेस से बाहर हो गए तो आज की वीडियो में मैं इसे पांच बिलियर्स की बात करेंगे जिनको आई पी लाकसंद वार 20 में के क्यार की टीम जरूर अपनी टीम में एड़ करना चाहेंगी जिससे इनकी टीम में इस्टेबिलिटी आसके और पीछले साल की कम्यों को बहुत दूर कर सकें तो जानने के लिए पिलिज इस वीडियो को एंड तक देखते रहे साती हमारे चैनल को कर लिए सब्सक्राइब ताकि आने वाली किर्किट की ऐसी ही लेटेस्ट न्यूजन अपडेट आप तक जल्दी से जल्दी पहुंसती रहें तो आपक सब्सक्राइब तो उनके बालर सुराती बिगट चटकाने में नाकाम रहें और विपच्ची टीम पर प्लेसर क्रियेट नहीं कर पाए सेलर काटर इन एक आम बखूवी कर सकते हैं नई गिन से स्विंग कराने में माहर है उसके साथ ही पेसी आरकर्स डाले में भी सक्षे में और इसके साथ ही बढ़िया बांसर्ज भी करते हैं कर्रेंट फार्म काफी बढ़िया है 2019 बल्ड कम में ये अपनी टीम के लीडिंग बिकेट टेकर रहे थे जहां इनोंने कुल 12 बिकेट चटकाए थे लाश्ट केरेवियन प्रीमेर लिग एडिसन में इनोंने 8 में चुमें 12 बिकेट चटकाए हैं और जहां इनकी एकोनमी 7.18 की रही थी ये अभी तक CPL में टीम सेंट कीट्स एंड नेविस पैट्रियाट्स के लिए 77 मैच खेल चुके हैं जहां इनोंने कुल 111 बिकेट लिए हैं तो एक एक यार के लिए काफी वड़िया आपसन हो सकते हैं इस करेंट टाइम में इंग्लेंड के डोमेस्टिक क्रिक्ट के वन अब दी डैसिंग ओपनर्स में से एक हैं खास तौर से टीट्वेंटी में दोयार 19 टीट्वेंटी ब्लास्ट में इनका समर्शेट के लिए कैम्पिन काफी बढ़िया रहा था और इन इस सेकेंड हाइस्ट र रहे नहीं हैं इंजुरी का भी उनके लिए इसू रहता है तो ऐसे में अच्छी पिक हो सकते हैं इस लिष्ट में नंबर दो पर हैं हैड़न बाल्स जूनियर हैड़न वाल्स जूनियर अमेरिका के लिए पहले खेल चुके हैं हालाक 2019 में वेस्ट इंडीज का हिस्सा है सीप 12 में केके आर में सुनिल नरायन को अपनी स्कौाइड में जोड़ा उसके बाद से वो उनकी टीम के वन अब दा ग्रेटिस्ट बॉलर रहे हैं इस आक्सम में हैड़न बाल्स जूनियर को भी एड़ करना केके लिए उतना ही फायदे मन्ध हो सकता है इस लिष्ट में नंबर चार पर हैं विष्णू बिनोद विष्णू बिनोद द्यार सत्तरे में लाइन लाइट में आये थे जब रायल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम ने इन्हें एड़ किया था लेकिन यहां सिर्फ इन्हें तीन मैंचो का मौका मिला और कुल उन्नीस रन बना पाए लिए जिस ह बना कर कंसिस्टेंसी भी दिखाई थी बेजह ज़र ट्राफी में भी बड़िया फार्म में नजर आ रहे हैं तो ऐसे में विष्णू बिनोद को पिक करना केके आर्ग लिए अच्छी 24 होगी इस लिष्ट में नमर पांट पर है बानिंडू हसरंगा बानिंडू हसरंगा इसके साथ इनकी हीटिंग एविलिटी भी काफी बढ़िया है इनका टीटीटी स्टारेट 133 का रहता है तो यह केक्यार के लिए अच्छी हीटिंग भी करके दे सकते हैं तो ऐसे में केक्यार की टीम इन्हें जरूराइट करना चाहें तो आई होब आपको वीडियो सेर कीजिए और हमारे चैनल को कर लिए सब्सक्राइब ताकि आने वाली क्रिकेड़ की ऐसी ही लेटेस्ट नीजन अपडेट्स आप तक जल्दी से जल्दी पहुंसते रहे तो आज के लिए वसे इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में जैहिन जै भारत